साथ्यों, आपका ये हौसला, आपका शारिय और माभार्ति के मान सम्मान की रक्षा के लिए आपका समर्पन और तुल्निया है आपकी जिवरता भी दुनिया में किसी से भी कम नहीं है जिन कठीन परिस्थितियों में जिस उन्चाई पर आप मा भारती की ढाल बन करके उसकी रक्षा करते हैं उसकी सेवा करते हैं उसका मुखाबला पूरे बिश्व में कोई नहीं कर सकता है आपका साहस उस उन्चाई से भी उन्चा है जहां आप तैनाथ है आप का निश्चाई उस गार्दी से भी सक्त है जिसको रोज आप उपने कदों से नापते हैं आपकी भुजाए उन्चाट्टानो जैसी मजबूत है जो आपके इर्दगिर्द खड़ी है आपकी इच्छाशक्ति आस पास के परवतों जितनी अटल है आज आपके बीच आकर मैं इसे महसूस कर रहा साथ्षाथ अपनी आँखों से इसे देख रहा साथ्यों जब देश की रख्षा आपके हाथों में है आपके मजबूत इरादों में है तो एक अटूट विश्वास है जर मुझे नहीं पूरे देश को अटूट विश्वास है और देश निश्चिंद भी है आप जब सरहद पर डटे है तो यही बात प्रतेख देश्वासी को देश के लिए दिन रात काम करने के लिए प्रेवित करती है आत्म दिर भर भारत का संकल आप लोगों के कारण आपके त्याग बलिदान पुरसाद के कारण और मजबूद होता है और अभी जो आपने और आपके साथियों ने बीरता दिखाई है उसने पूरी दुनिया में ये संदेश दिया है कि भारत की ताकत क्या है और मैं मेरे सामने महिला फोजियों को भी देख रहा हूँ युद्ध के महडान में सीमा पर ये दर्ज अपने आपको प्रेणा देता है साथियों राष्ट कवी रामधारी सी दिनकर्जी ने लिखा था जिनके सिहनाद से सहमी धर्ती रही अभी तक डोल कलम आज उनकी जय बोल कलम आज उनकी जय बोल तो मैं आज अपनी बानी से आपकी जय बोलता हूँ आपका अभिननन करता हूँ मैं गलवान गहटी में शहीद हुए अपने वीर जवानों को भी पुनह स्रद्धाजली अर्पित करता हूँ इनमें पूरत से पस्चिन से उत्तर से दक्षिन से देश के हर कोने के बीर अपना शौर्य दिखाते थे उनके पराकरम उनके सिहनात से धर्ती अब भी उनका जयकारा कर रही है आज हर देश वाजी का सीर आपके सामने अपने देश के भी सेनिकों के सामने आदर पुर्वक नतमस्तक होकर के नमन खरता है अज हर भारतिय की चाती आपकी वीरता और पराकरम से फुली हुई है साथ्यों सिंदू के आशिरवाद से ये धर्ती पुन्य हुई है बीर सपुतों के शावरी और पराकरम की गाताओं को ये धर्ती अपने आप में समेटे हुई है लेख लगदाव से लेकर करगील और सियाचिन तक रेजांगला की परफिली चोटियां से लेकर गलवान गाटी के ठंडे पानी की धारा तक हर जोटी हर पहाड हर जर्रा जर्रा हर कंग्यर पत्थर भारतिय सैनिकों के पराकरम की गवाही देते हैं फोटिन कोर की जावाजी के किस्से तो हर तरफ है दुनिया ने आपका अदम में साहत देखा है जाना है आपकी शौर्य गाथाएं गर गर में गुंज रही है और भारत माता के दुश्मनों ने आपकी फायर आपकी फायर वोई देखी हैं और आपकी फ्यूरी भी साथियों लद्दा का तो यह पूरा हिस्सा यह भारत का मस्तक है 130 करोर भारतियों के मान सम्मान का प्रतीक है यह भूमी भारत के लिए सर्वस्वत्याग करने के लिए हमेशां तयार रहने वाले राष्ट भक्तों की धर्ती है इस धर्ती ने कुशत पकुला रिंपोंचे जैसे महान राष्ट भक्त देश को दिये है यह रिंपोंचे की ही उनी के फैरन जिनोंने दुश्मन के नापाक इरादों में स्थानिया लोगों को लामबंद किया रिंपोंचे के गुवाई में यहां अलगाओ प्रेदा करने की हर साजीस को लद्दाग की राष्ट भक्त जन्ता ने नाकाम किया यह उनी के प्रेरक प्रयासों का परणाम था कि बेश को भारतिय सेना को लद्दाग स्काउट नाम से इंफंट्री रेजिमेंट बनाने का प्रेरणा मिली आज लद्दा के लोग हर स्थर पर चाए वो सेना हो या सामान्य नागरिक के कर्तत्य हो राश को ससक्त करने के लिए अदभूत योगलान दे रहे हैं साथियों हमारी यहां तहां जाता है खडगेन आक्रम्य बंजी तहा खडगेन आक्रम्य बुन्जी तहा वीर भोग्या वसुंद्रा यानी वीर अपने सस्त्र की ताकत से ही धर्ती की मात्र भूमी की रक्षा करते हैं यह धर्ती वीर भोग्या है वीरों के लिए हैं इसकी रक्षा सुरक्षा तो हमारा समर्थ और सामर्थ हमारा संकल्प हिमारा जितना ही ऊंचा है यह सामर्थ और यह संकल्प में इस समय आपकी आँखों में मैं देख सकता हूँ आपके चहरों पर यह साब साब नजर आता है आप उसी धर्ती के वीर है जिसने हजारों वर्सों से अनेतों आकरांताओं के हम लोग को अत्याचारों का मुह तोड जमाब दिया है हम और यह हमारी पहचान है हम वो लोग है जो बांसूरी धारी कृष्ण की पूजा करते हैं तो हम वही लोग हैं जो सुदर्सन चक्रधारी कृष्ण को भी आदर्शमान करके चलते हैं इसी प्रेंड़ा से हर आक्रमन के बाद भारत और ससक्तव करूब रहा है साथियों रास्त की दुनिया की मानवता की प्रगति के लिए शांति और मित्रता हर कोई स्विकार करता है हर कोई मानता हैं बहुत जरूरी हैं लेकिन हम ये भी जानते हैं कि शांती निर्वल कभी नहीं ला सकता कमजोर शांती की पहल नहीं कर सकता वीरता ही शांती की पुर्वशर्ट होती है भारत आज जल थल नब और अंत्रीक्स तक अगर अपनी ताकत बढ़ा रहा है तो उसके पीछे का लक्षा मानव कल्याण ही है भारत आज आदुनिक अस्त्र सस्त्र का निर्मार कर रहा है दुनिया के आदुनिक से आदुनिक तक्नीक भारत की सेना के लिए ला रहे हैं तो उसके पीछे की भावना भी यही है भारत अगर आदुनिक इंफास्त्र का निर्मार तेजी से कर रहा है तो उसके पीछे का संदेज भी यही है विश्व उद्व को अगर हम याद करें विश्व उद्व हो या पिर शांती की बात जब भी ज़रुत पड़ी है विश्व ने हमारे भीनों का प्राक्रम भी देखा है और विश्व सांती के उनके प्रयासों को मैसूस भी किया है हमने हमेशा मानवता की इंसान योकी हुमेनिती की रक्षा और सुरक्षा के लिए काम किया है जीवन खपाया है आप सभी भारत के इसी लक्ष को भारत की इसी परंपरा को भारत की इस मही महान संस्कृति को स्थाबिट करने वाले अगवा लीडर हो साथियों महान संथ तिर्वल्वर्जी ने सैंक्लो वर्ष कुर्व कहा था मारा मानं मांड़ वड़ी चेलव तेकुं येना नानगे येमं पड़ाई कह यानी शोर्य सम्मान मर्यादापुन ब्यहवार की परंपरा और विश्वस नियता ये चार गूं किसी भी देश की सेना का प्रतिव होते हैं बारत की सेना हैं हमेशा से इसी मार्ग पर चली है साथियों विस्तारबाद का यूग समात हो चुका है ये यूग विकास वाद का है तेजी से पदलते हुए समय में विकास वाद ही प्रासंगिक है विकास वाद के लिए ही आउसर है और विकास वाद ही बविश्य का आधार भी है बीती शतारदियों ने बीती शतारदियों में विस्तारबाद ने ही मानवता का सबसे ज़्यादा ही त्या मानवता को विनास करने का प्रास किया विस्तारबाद की जीत जब किसी पर सवार हुई है उसने हमेशा विश्व शांति के सामने खत्रा पैदा किया और साथ्यों ये न भुले इत्यास गवा है कि ऐसी ताकतें मिद गई हैं या मुड़ने के लिए मजबूर हो गई है विश्व का हमेशा यही अनुभाव रहा है और इसी अनुभाव के आधार पर अब इस बार फिर से पूरे विश्व ने विस्तार वाद के खिलाब मन बना लिया है आज विश्व विकास वाद को समर्पीत है और विकास की खुली स्पर्धा का स्वागत कर रहा है साथियों जब जब मैं राष्ट रक्षा से जुड़े किसी निल्डे के बारे में सोचता हूँ तो मैं सबसे पहले दो माताओं का स्मरण करता हूँ जब भी मैं राष्ट रक्षा के विशे में सोचता हूँ तो मैं सबसे पहले दो माताओं का स्मरण करता हूँ पहली हम सभी की भारत माता जब मैं दो माताओं का स्मरण करता हूँ पहली हम सभी की भारत माता और दूसरी बेवीर माताओं दूसरी बेवीर माताओं जिनोंने आप जैसे प्रमाक पराक्रमी योज़्दाओं को जन्म दिया है मैं उन दो माताओं का स्मरण करता हूँ मेरे नेरे की कसोडी यही है इसी कसोडी पर चलते हुए आपके सम्मान आपके परिवार के सम्मान और भारत माता की सुरक्षा को देश सर्वोच चप्रात्विक्ता देता है सेनाओं के लिए आदुनिक अतियार हो या आपके लिए जरूरी साजो सामान इन सभी पर हम बहुत ध्यान देते रहे हैं अब देश में बॉर्डर इंफ्रस्रेक्टर पर खर्च करीब करीब तीन गुनात कर दिया गया जाए इससे बॉर्डर एरिया डेवलप्मेंट और सीमा पर सडके पूल बनाने का काम भी बहुत तेजी से हुआ है इसका एक बहुत बड़ा लाग ये भी हुआ है कि अब आग कि तक सामान भी कम समय में पहुंचता है साथियों सेनाओं में बहतर समनवाई के लिए लंबे समय से जिसकी आशा थी वो चीफ अब डिफेंस टाप के पत का गठन करने की बात हो या फिर नेशनल वार मेमोरियल का निर्वान वन रैंक वन पेंशन का फैसला हो या फिर आपके परिवार की देखरे से लेकर सिख्षा तक की शही व्यवस्ता के लिए लगातार काम देश आज हर स्तर पर अपनी सेनाओं और सैनिकों को मजबूत कर रहा है साथियों भगवान गौतम बुन्त ने कहा है साहस का संबंध प्रतिवध्यता से हैं कन्विक्षन से हैं साहस करुणा है साहस कमपेशन है साहस वो है जो हमें निर्भीक और अडिक होकर सत्त के में पक्ष में खड़े होना सिखाएं साहस वो है जो हमें सही को सही कहने और करने की उर्जा देता है साथियों देश के वीर सपुतों ने गलवान गाटी में जो अदम्या साहस दिखाया वो पराक्रम की पराकास्टा है देश को आप पर गर्व है आप पर नाज है आपके साथ ही हमारे आइटी बीपी के जमान हो बीएसेट के साथी हो हमारे बियारों और दूसरे संग्षणों के जमान हो मुश्किन हालात में काम कर रहे हैं इंजीनियर हो समीक हो आप सभी अदभूत काम कर रहे हैं हर कोई कंदे से कंधा मिलाकर माभारती की रक्षा के लिए माभारती की सेवा में समर्पित है आज आप सभी की महनत से देश अनेक आपदाओं से एक सांथ और पूरी दड़ता से लड़ रहा है आप सभी से प्रेणा लेते हुए हम मिलकर हर पर हर चुनोती पर मुश्किल से मुश्किल चुनोती पर विजय प्राप्त करते रहे हैं विजय प्राप्त करते रहेंगे जिस भारत के सामने और हम समने जिस भारत के सपने को लेकर और विशेश रुप से आप सम शरहत पर देश की रक्षा कर रहे हैं हम उस सपने का भारत बनाने के लिए आपके सपनों का भारत बनाने के लिए 130 करोर देश्वासी भी पीछे नहीं रहेंगे यह मैं आज आपको विश्वाद दिलाने आया हूँ हम एक ससत्र और आत्मंदिर भर भारत बनाएंगे बना करके ही रहेंगे और आप से प्रेणा जब मिलती हैं तो आत्मंदिर भर भारत का संकल्ब भी और ताकत पर हो जाता है मैं फिर एक मार आप सभी का रवे से बहुत पर अभिनदर करता हूं बहुत पर दनिवाद करता हूं मेरे जान पूरी ताकत से बोलिए भारत माता की भारत माता की भारत माता की बंदे बंदे बंदे